दुनिया की तीन सबसे गरम नदी क्या आप जानते हैं दुनिया में ऐसी भी नदी हैं जिनका पानी अमेसा खोलता रहता है ये इतनी गरम है जिनका तापमान 100 डिग्री सेलसेस से भी उपर चला जाता है ये नदी हैं कौन सी है चले ही जानते हैं इस लिश्ट में पहले नमबर पर आती है अमेरिका की ला बॉंबा नदी ये नदी 7 किलोमेटर लंबी है ये एमजोन नदी की सहायक नदी है इस नदी का तापमान 100 डिग्री सेलसेस तक पहुँच जाता है ये गरम पानी किसी जुआला मुखी की वज़े से नीबल की प्राकरतिक रूप से गरम होता है दूसरे नमबर पर आती है दे बोईलिंग रिवर ये भी अमेरिका में बैठती है इस नदी का अधिक्तम तापमान 140 डिग्री सेलसेस तक दर्च किया गया है क्या आप जानते हैं भारत में भी अलग नंदा नदी में एक ऐसा कुंड मोजूद है जिसके पानी का तापमान हमें सा 53 डिग्री रहता है जिसे तपत कुंड के नाम से जाना जाता है क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे वेस्ट समुदरी रास्ता मिस्तर का स्वेज नहर है जाहां से रोज 50 से भी ज्यादा बड़े बड़े समुदरी जाहाज निकलते हैं इस रास्ते से दुनिया का सबसे बड़ा जहाज एवर गिवन दो लाग टन वजन के साथ चाइना से नीदर लेंड जा रहा था जहां ये 400 मिटर लंबा जहाज 200 मिटर चोड़े इस नहर में फस गया तो आखिर इतने बड़े जहाज को कैसे बाहर निकाला गया चली जानते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे दोस्तों बारत से यूरोप की समुंदर के बीच की दूरी 19,800 किलोमेटर थी जो इस नहर के बनने के बाद मेच 11,000 किलोमेटर है इस नहर से रोजाना 50 जहाज गुजरते हैं जिनमें 73,000 क्रोड रुपए का समान लदा होता है जब एवर गिवन जहाज इसमें फसा तो 150 समुंदरी जहाजों का रास्ता रुख गया और काफी टन मिट्टी हटाने के बाद इसे निकालने में 4 दिन से भी ज़्यादा का टाइम लगा वीडियो पसंदा ही सब्सक्राइब करें